नालागड के एक गाउं टांग टप्रिया में बड़ा हाथ सा होते होते बच्चा जब एक 33 केवी की तार तूट कर घरों में गिर गई गाउंवासियों का क्याना है कि कई बार शिकायत करने पर भी बिचली विभाग की तरफ से कोई भी कारेवाही नहीं की गई आपको बता दे कि ऐसा मामला नालगड स्थित गाउं टांग टप्रिया में आया है जहां पर उपर से जा रही एक 33 केवी की तार अचानक घरों के उपर गिर गई गाउमासियों का कहना है कि ओनलाइन क्लासिस की वज़ा से बच्चे घरों में पढ़ रहे थे वरना किसी अप्रिया दुरघटना का सामना करना पड़ता उनका कहना है कि ये तार तकरीवन 60 से 70 साल पुरानी है अब हर घरों में लोट बढ़ गया है इसलिए बिजली विभाग को चाहिए कि इस तार को बढ़ ले ताकि किसी भी प्रकार की कोई दुरखटना नो हो अर्सान का पत्तनी हा गया हुरे थे भी थोड़ा अगला है इक लग चुरिया जो तर तुम्हा रोगोड़ा ले उसी अग्गा जादी निन न थार बदली थी खंबा गड़्या था जाद मैं बोर ली थी विजदे नंग्या तारा पॉर्ला दे तुस ने लिए भी हो ने पर लाइट टेम्स टीवी के लिए नालागर से अजेर रतन के रिपोर्ट और इमेल से भीजे अपना बायो डाटा hr-goilmotor.com पर